क्या level, welcome back to the channel. और ये वीडियो में बात करेंगे लेयर स्वैप के ब्रिज की और इनका पोटेंशियल AIRDROP जो फ्यूचर में हो सकता है। इसके अलावा मैं बताऊंगा कौन-कौन से ब्रिजेज जो मैं मोस्टली यूज़ करता हूँ। नाउ आपके मन में ये भी सवाल हो सकता है कि ये तो लेयर स्वैप एक ब्रिज है, ये क्यों एक AIRDROP करेगा? एंड सेम क्वेश्चन मेरे दिमाग में भी है। बट then अगर आप यहाँ पे देखोगे इनका जो फीचर है कुछ अलग फीचर है, वो मैं बताऊँगा आपके आगे के वीडियो में। बट इसके पहले अगर ब्रिजेस को देखो तो ब्रिजेस ने भी यहाँ पे AIRDROP किया है। तो अक्रॉस ब्रिज करके है जिनका ऑलरेडी यहाँ पे AIRDROP किया था और उनका एक टोकन है अक्रॉस प्रोटोकॉल 0.04 पे ट्रेड हो रहा है, राइट। इसके अलावा एनी स्वैप टोकन जो है, एनी स्वैप $2.28 पे ट्रेड हो रहा है, ये भी एक ब्रिज का टोकन है जिसका नाम है any swap bridge. By the way यहाँ पे देखो उनका चल नहीं रहा है <laughs> साइट, बट, uh, ब्रिजेस, ये ब्रिज है, इनका टोकन भी है, तो भी इनका ब्रिज यहाँ पे ओपन ही नहीं हो रहा है। Anyway now that brings me to important question. जैसे मैंने बताया कि इस वीडियो में मैं आपको, uh, जो ब्रिजेस के बारे में बताऊंगा जो मैं यूज़ करता हूँ पर्सनली, एंड लेयर स्वैप के बारे में बताऊंगा। बट इसके पहले आपको एक चीज़ समझना है कि everything in crypto is risky. DeFi risky है, tokens रिस्की है, ब्रिजेस भी रिस्की है। You know पिछली वीडियो मैंने बताया था कि मल्टी चेन आप यूज़ मत करो कि इनकी, क्योंकि इनकी वेबसाइट अभी भी लाइव है, जबकि इनकी सर्विस ऑलरेडी बंद हो चुकी है। आप इनकी वेबसाइट पर जाओगे और ब्रिज यूज़ करोगे तो आपका ट्रांजैक्शन ले लेगा, बट वो सक्सेसफुल नहीं होगा, ट्रांसफ़र नहीं होगा। एंड फिर मुझे यहाँ पर कमेंट आया था, फिर यहाँ पर मुझे कमेंट आया पर्थ मंडल का, नेवर अपोलोजाइज उस टू अस, आपकी शेयर्ड पीडीएफ की वजह से 150 का नुकसान हुआ है। तो आपको पता है कि मैंने इसके पहले वीडियो बनाई थी जहाँ पे आप डिफरेंट टास्क आपको करना है, जहाँ पे आप लेयर ज़ीरो का टास्क है और स्टार्कनेट का टास्क है, ज़ीको सिंह का टास्क है, तो उसमें कुछ ऐप्स हैं, उसमें से वो पीडीएफ में मल्टी चेन भी है ना। एक चीज़ आपको याद रखना है कि यहाँ पे एवरीथिंग इज़ रिस्की, तो आप कोई भी ब्रिज यूज़ करते हो तो ऑलमोस्ट ऑफकोर्स रिस्की होता है। तो आप किसी को ब्लेम करना बंद करो, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको लेनी पड़ती है, क्योंकि जब तक आप दूसरों को ब्लेम करते रहोगे तब तक आप कभी आगे नहीं बढ़ोगे। तो आप जब AIRDROP हंट करने चाहते हो तो आपका ये रिस्क रहता ही है, या तो अगर आपको ये रिस्क नहीं चाहिए तो आप AIRDROP हंट करना बंद कर दो। तो हमेशा समझो कोई भी ऐप यूज़ कर रहे हो क्रिप्टो में तो वहाँ पे रिस्क होता है, तो आप अपना खुद का रिसर्च डेफिनेटली करो। Now coming back to layer swap, इसको कैसे, क्यों ये अलग है, यहाँ पे सिर्फ नेटवर्क से यहाँ पे ट्रांजैक्शन नहीं होता, बट यहाँ पे एक्सचेंजेस पे भी ट्रांजैक्शन कर सकते हो। सो फॉर एग्जांपल, तो बाइनांस एक्सचेंज मैंने सेलेक्ट किया, बाइनांस एक्सचेंज से अगर मुझे ट्रांसफ़र करना है किसी नेटवर्क पे तो वो भी ये पॉसिबल हो पाता है। कैसे? क्योंकि यहाँ पे आप बाइनांस से जो है इनके एड्रेस पे भेजते हो। सो फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ, लेट्स से बाइनांस से मुझे आर्बिट्रम 1 पे कुछ एक इथेरियम भेजना है, ओके। तो यहाँ पे क्योंकि मैं बाइनांस से ट्रांसफ़र कर रहा हूँ तो मुझे वॉलेट कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है, बट मुझे किस एड्रेस पे चाहिए वो मेरे को सेलेक्ट करना है यहाँ पे। तो लेट्स से कि मेरे को ये एड्रेस पे चाहिए और मैं अपने बाइनांस अकाउंट से ये एड्रेस पे ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि 0.99 ईथ आपको रिसीव होगा अगर आप 1 ईथ भेज रहे हो तो। यहाँ पे जैसे स्वैप नाउ पे क्लिक करने जाता हूँ तो मेरे को देखो ये क्या ऑप्शन देता है।
राइट। ये क्या बोलता है कि जो लेयर स्वैप का एड्रेस है, ये डिपॉजिट एड्रेस, इस पर मैं एक ईथ भेजूँ अपने बाइनांस अकाउंट से, एंड देन ये वो वन ईथ मेरे आर्बिट मेरे इथेरियम एड्रेस पे भेजेंगे। तो ये वाया वाया I don't see कि इसका कोई यूज़ केस हो सकता है for an individual at least, you know. क्यों? अगर मुझे ट्रांसफ़र करना है तो मैं लेयर स्वैप से क्यों ट्रांसफ़र करूँ, इससे अच्छा मैं डायरेक्टली बाइनांस से किसी एड्रेस पे शेयर ना कर दूँ, right. So I don't think it's a big use case I think. But otherwise यहाँ पे जो नेटवर्क के नेटवर्क इनका ट्रांसफर है, फॉर एग्जांपल मैं आपको एक करके दिखाता हूँ पॉलीगॉन। ओके, सो पॉलीगॉन से मैं लेट से आर्बिट्रम वन पे मैं लेट से कुछ दस यू एस डी सी भेज के देखता हूँ। Okay, so minimum I think okay, तो यहाँ पे देखो ये ब्रिजेस, ये भी आपको देखना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे दस यू एस डी सी भेजता हूँ लेयर स्वैप यूज़ करते हुए पॉलीगॉन से आर्बिट्रम पे, तो seven point eight nine U S D C मिल रहा है, राइट। तो मैं इसको यूज़ करने के पहले ऑफकोर्स आपको एयर ड्रॉप चाहिए तो मे बी एक या दो बार यूज़ कर सकते हो आप, बट एक्चुअली अगर आप दूसरा एक्सचेंज देखने जाओगे, so for example Jumper, okay, let's say मैं पॉलीगॉन पे कनेक्टेड हूँ, पॉलीगॉन से मेरे को दस U S D C Arbitrum same चीज़ लेते हैं, ओके U S D C, okay, अब देखते हैं कितना, तो लेट्स से मैं दस यू एस डी सी भेजता हूँ पॉलीगॉन से आर्बिट्रम पे, तो यहाँ पे देखो nine point nine U S D C मुझे आ रहा है। तो आप मुझे बताओ मैं ये वाला ब्रिज सेलेक्ट करूँगा जंपर वाला एक्सचेंज, या मैं लेयर स्वैप वाला एक्सचेंज, लेयर स्वैप वाला ब्रिज सेलेक्ट करूँगा? ऑफकोर्स मैं जंपर वाला सेलेक्ट करूँगा, बट द रीज़न यहाँ पे आप लेयर स्वैप यूज़ कर सकते हो कि कभी-कभी वो ऑप्शन यहाँ पे जंपर पे नहीं होता। सो फॉर एग्जांपल मैं लेट से अगर मेरे को स्टार गेट पे ट्रांसफ़र करना है, ओके, तो अगर मैं स्टार गेट, ये देखो स्टार्कनेट, यहाँ पे स्टार्कनेट का ऑप्शन है ही नहीं जंपर में, आप देख रहे हो जंपर में स्टार्कनेट का ऑप्शन नहीं है। बट अगर मैं यहाँ पे आता हूँ लेयर स्वैप में, राइट, तो यहाँ पे देखो स्टार्कनेट का ऑप्शन, ये देखो यहाँ पे मैंने एक्चुअली कल ही यूज़ किया था, तो पॉलीगॉन से मैं स्टार्कनेट पे भेज सकता हूँ, यहाँ पे अपना स्टार्कनेट एड्रेस पेस्ट कर सकता हूँ, right, and then I can send it, okay. तो ये एडवांटेज होता है मल्टीपल ब्रिजेस यूज़ करने का, कोई कोई चेन हर एक ब्रिज पे सपोर्ट नहीं होता, राइट। एंड जैसे मैंने बताया क्योंकि लेयर स्वैप का इनका एक्सचेंज का भी फीचर है विच आई डोंट थिंक कि बहुत यूज़फुल है फॉर नॉर्मल पब्लिक, बट ये आगे जाके इनका एयर ड्रॉप भी कर सकते हैं। इसके अलावा क्योंकि ये जो दूसरे एयर ड्रॉप में आपको एक लेयर स्वैप मदद करता है, बिकॉज अगर आप स्टॉकनेट का एयर ड्रॉप हंटिंग कर रहे हो तो आप उसमें एक लेयर स्वैप का भी ऑप्शन रहता है कि भाई ये ब्रिज भी यूज़ करके आप जी के सिंह पे ट्रांसफ़र इन एंड आउट करो या स्टार्कनेट पे ट्रांसफ़र इन एंड आउट करो, राइट। स्टार्कनेट नेटवर्क यूज़ करने के लिए, जी के सिंह पे फंड ट्रांसफ़र करने के लिए स्टार्कनेट पे transfer. It is good to have multiple bridges option. इसके लिए अगर आप मुझसे पूछोगे कि मेरे मोस्ट ऑफन ब्रिजेस कौन से हैं तो मैं आपको बता देता हूँ अभी, ओके। तो मेरा most often use exchange is Jumper exchange, जिसके बारे में बहुत पहले मैंने बात किया था, पिछले साल ही बात किया था। ये भी, इनका भी एयर ड्रॉप हो सकता है। ये लाईफाई प्रोटोकॉल करके है, जिससे पावर्ड बाय है लाईफाई। यहाँ पे देखोगे एक्सचेंज बाय लाईफाई, तो एक लाईफाई एक प्रोटोकॉल है, तो इनका खुद का भी एयर ड्रॉप हो सकता है। तो ये मेरा मोस्ट फेवरेट एक्सचेंज है Jumper, and then Hop exchange. Okay, तो जंपर है, हॉप एक्सचेंज है, ऑर्बिटर एक्सचेंज है, इन सब का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये तीनों मेरे मोस्ट यूज्ड एक्सचेंज हैं। एक्चुअली आपको मैं अक्रॉस का बता रहा था, अक्रॉस मेरा मोस्ट फेवरेट एक्सचेंज नहीं था और इन्होंने एक्चुअली एयर ड्रॉप किया था जिन्होंने ये ब्रिज यूज़ किया था। तो कभी-कभी ये हो जाता है कि ऐसा ब्रिज जो ऑलरेडी था बट आपने यूज़ नहीं किया, इसके लिए आपको एयर ड्रॉप नहीं मिला। अक्रॉस उसमें सही था, भले मेरे को पता था लेकिन मैंने उतना यूज़ नहीं किया था, मुझे इसका एयर ड्रॉप नहीं मिला। बट एटलीस्ट मैं जंपर यूज़ कर रहा हूँ, तो होपफुली मुझे हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि जब इनका जंपर का एयर ड्रॉप होगा तो मुझे मिलेगा, क्योंकि मैंने इसको काफ़ी यूज़ किया है। हॉप में सेकेंड बेस्ट है, और उसके बाद ऑर्बिटर, ऑफकोर्स आपको पता ही है कि ऑर्बिटर एक्सचेंज के बारे में, ब्रिज के बारे में। तो ये मेरे कुछ ब्रिजेस हैं। Let me know the comment box below आपको आपके कौन से रेगुलर ब्रिजेस जो आप यूज़ करते हो। But again I will say the same thing again कि एवरीथिंग इज़ रिस्की. तो यहाँ पे जब आप कोई भी ब्रिज यूज़ करते हो तो बहुत बड़ा अमाउंट का ब्रिज मत यूज़ करो, and know that everything is risky. Airdrop hunting कर रहे हो तो उसमें कुछ रिस्क भी होता है, आप प्रॉफिट देख रहे हो तो कुछ रिस्क भी हो सकता है। तो किसी और को मत ब्लेम करो, अपनी खुद की रिसर्च करो और कैलकुलेटेड रिस्क से ही आप क्रिप्टो में ट्रांजैक्शंस करो। Thank you so much for watching और मिलूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में।